वालेकुम जी, मैं हूं आपकी होस्ट कायनात चौहान। अब तक तो आप जान ही गए होंगे मेरा नाम कायनात है। <laughs> आपको welcome करती हूं Star With Venus में। जैसा कि आपको पता है हमारे साथ हर वीक कोई ना कोई स्टार मौजूद होता है, तो आज भी हमारे साथ एक बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही ज़बरदस्त सिंगर मौजूद हैं। वो प्लेबैक सिंगर भी हैं, उन्होंने इंटरनेशनली बहुत सारी परफॉर्मेंसेस भी किए हैं, बहुत सारे शोज़ भी किए हैं और उन्होंने इस रबीउल अव्वल को एक बहुत अच्छी हमद भी की है। तो आइए उन्हें welcome करते हैं सैयद अदनान सफ़ीर को। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
अस्सलाम वालेकुम। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक।
ठीक ठाक। लाइफ कैसी गुजर रही है आपकी?
बस आपको तो पता है लॉकडाउन यानी कर्फ्यू जो चल रहा है, तो जब ये स्टार्ट हुआ था तो मैं अफ्रीका में था और अभी पाकिस्तान में हूँ।
हम्म यानी मार्च में ये स्टार्ट हुआ था ना पाकिस्तान में?
हाँ मैं जी जी मैं वहाँ पे भी स्टार्ट हुआ था अफ्रीका में, तो हमारे अभी वहाँ पर मार्च में स्टार्ट हुआ था, तो उस टाइम पे मैं वहीं पे था और पाकिस्तान आने ही वाला था, बैग वैग सब पैक थे और पता चला कि पाकिस्तान में लॉकडाउन हो गया, तो फिर बस वहाँ फिक्स हो गए थे।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म लॉकडाउन। हम्म फिर आप कब आए यहाँ पे?
अभी मुझे दो महीने हुए हैं।
दो महीने हो गए।
जी जी।
ठीक है, फिर वापस जाने का इरादा है अभी?
अभी तो जनवरी में मेरा कुछ है प्लान, क्योंकि अभी कुछ प्रोजेक्ट चल रहे हैं मेरे।
अच्छा, आप ऑस्ट्रेलिया में?
नहीं नहीं, अफ्रीका। जी जी जी।
अफ्रीका में। अच्छा, तो आप वहीं रहते हैं या कराची रहते हैं या काम के लिए वहाँ जाते हैं?
दोनों जगह रहता हूँ।
पाकिस्तान?
हाँ, एज ए प्रमोटर भी काम कर रहा हूँ वहाँ पर मैं अफ्रीका में। बहुत सारे आर्टिस्ट जो हैं हमारे पाकिस्तान के, उनको मैंने वहाँ पर बुलाया भी है और उसके अलावा नेपाल और इंडिया इधर से हम बुलाते हैं।
ज़बरदस्त।
यानी कि एक शोज़ वगैरह जो मैं अरेंज करता हूँ उसके लिए मेल फीमेल सिंगर्स और म्यूजिशियंस जो हैं।
हम्म हम्म सही। उसमें सिंगिंग भी होती है, डांसिंग वगैरह भी होती है?
नहीं नहीं, सिर्फ सिंगिंग।
सिर्फ सिंगिंग है।
जी जी जी।
अच्छा, इतने सारे कंट्रीज से आप लोग लेके जाते हैं सिंगर्स।
बिल्कुल बिल्कुल। असल में बहुत शौकीन लोग हैं गानों के जो सुनते हैं। आ, हमारी मैडम माशाल्लाह एक बहुत बड़ा नाम मेहदी हसन खान साहब, और फिर अगर बॉलीवुड से आप लें तो वहाँ रफ़ी साहब हैं, वो भी अगर देखा जाए तो बैग उनका लाहौर से ही लगता है।
जी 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 जी।
तो बहरहाल ये चीज़ें चलती रहती हैं।
तो आप ऐसे लाहौर से हैं?
नहीं, मैं तो कराची से हूँ।
कराची से ही हैं, ठीक है।
जी हाँ।
तो माशाल्लाह सिंगिंग करते हुए आपको कितना टाइम हो गया?
वो ये तो तकरीबन 1999 में मैं मेरा एक सॉन्ग आया था, आ, बच्चों तुम मुस्तकबिल हो कल के पाकिस्तान का।
<laughs> हम्म
वो मैंने और मेरे जो बड़े भाई हैं हम दोनों ने मिलके किया था। मैं बहुत छोटा था उस टाइम पे, तो बस एक शौक़ था मुझे, क्योंकि मेरे हाँ असल में मेरे फादर सिंगर थे सफ़ीर अहमद, उनका एक बड़ा मशहूर ट्रैक हुआ था, मशहूर दिल में तुम्हारे घर लेना है, बोलो किराया क्या लोगे, वो ट्रैक काफ़ी हिट हुआ था फिल्म जाने जिगर से, रुखसार एल्बम था।
हम्म बचपन से ही था शौक? जी। हम्म
तो जब अब्बू ने देखा कि मुझे शौक़ था थोड़ा सा नातों का, तो वो कहने लगे कि ना फिर कुछ दोस्त, आपको पता है कि फिर घर में एक चीज़ मैं सुन रहा हूँ रफ़ी साहब को, फिर तमाम सिंगर सुन रहा हूँ, तो वो एक अच्छा लगता था मुझे।
हम्म।
तो फिर मैं भी शुरू हो गया, तो दोस्त बस पकड़ के और लेके जाते थे। तो अब्बू ने कहा कि नहीं, ये अगर इस तरफ चला गया तो फिर बड़ी प्रॉब्लम हो, क्योंकि अब्बू ने प्लेबैक काम किया, तो फिर उन्होंने मुझे इस तरफ लेकर आए।
किया हुआ है।
तो बहुत ही खूबसूरत हमारे डायरेक्टर इमरान साजन, उस टाइम तक मैं उनको जानता नहीं था, तो अब्बू ने उनको कॉल करी, तो फिर हमारा ये नगमा तैयार हुआ जो ISPR ने रिलीज़ किया था इसको PTV से।
जी जी,
जी, बच्चों तुम मुस्तकबिल हो कल के पाकिस्तान का, 1999 में।
ज़बरदस्त। तो आपके बचपन से आपको पाकिस्तान के लिए मुझे लगता है जज्बा जुनून है।
हाँ, मेरा पहला सॉन्ग ही नेशनल सॉन्ग हुआ है मेरा जी।
नेशनल सॉन्ग हुआ है।
उसके बाद फिर हमने किया कश्मीर जल रहा है फ़लस्तीन लुट रहा है, मरहूम अमजद साबरी साहब की उसमें अलाबे थी और उसको तकरीबन तीन सिंगर्स ने गाया था।
हम्म।
दो इस वक्त अभी मेरे ख्याल से फील्ड से आउट हैं, और इमरान साजन भाई जो हमारे म्यूज़िक डायरेक्टर हैं, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम, उन्होंने उसको कंपोज़ किया था जी, और वो भी हैं उस वीडियो में।
हम्म। ज़बरदस्त।
जी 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 बिल्कुल, हम उस वीडियो में हैं बिल्कुल
अच्छा, और आप हैं? अच्छा हैं, ज़बरदस्त। तो बचपन से आपको ये था सिंगिंग का, लेकिन आपने किसी से सीखा या खुद से ये टैलेंट था अंदर?
बिल्कुल। वो कहते हैं ना घर की मुर्गी दाल बराबर, घर में ही टीचर थे अब्बू, मगर कभी नहीं सीखा।
<laughs> हम्म हम्म। हाँ।
तो बस वो बुलाते थे मुझे, बिठाते थे कि बैठो सीखो, तो बस मैं सुनता रहता था।
हम्म।
तो एक जो सुर होता है ना वो गॉड गिफ्टेड, वो चीज़ तो आ गई थी।
हम्म।
उसके बाद जब मेरा सिलसिला बढ़ता चला गया, इमरान भाई ने मुझे काफ़ी ड्रामों के टाइटल सॉन्ग दिए। फिर मैं वकार अली भाई, जो एक बहुत बड़ा नाम है वकार अली, उनके साथ जब मैंने काम किया तो मेरा एक गाना बड़ा हिट हुआ था, नादानियाँ।
नादानियाँ जो ड्रामा आता था।
जी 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 जी।
जी अच्छा।
तो वो जब हिट हुआ सॉन्ग तो उसके बाद फिर मैंने काफ़ी टाइटल सॉन्ग गाए, मेरी अधूरी मोहब्बत, कुतुबुद्दीन और कैसा ये जुनून, राहत फ़तेह अली ख़ान साहब का मेन सॉन्ग था उसमें, और इस तरह के बहुत सारे सिलसिला मेरा चलता रहा।
हम्म। ज़बरदस्त। चलता है।
फिर उसके बाद एक कंपटीशन हो रहा था, आप लोगों को तो पता है जी टी वी का सारे गामा पा। 2008 में फिर मेरी सिलेक्शन हुई, तकरीबन कोई 40,000 लोग थे।
फोर्टी थाउजेंड?
हाँ, 40,000 लोगों में तकरीबन हम आठ लोग थे। पूरे कराची से मैं अकेला सिलेक्ट हुआ था और लाहौर से तकरीबन सात लोग थे।
ओ वाओ, ज़बरदस्त।
अच्छा, जब मैं यहाँ से पहुँचा दुबई, तो दुबई में पूरी टीम मेरा वेट कर रही थी। तो मुझे पता नहीं था, मैं जैसे ही दाखिल हुआ तो उन्होंने, मैडम थी, उन्होंने कहा इधर आइए इधर आइए आप। मैंने कहा जी। कहने लगे, मैं तो छोटा था उस टाइम पे, तो कहने लगी कि ना आप इधर बैठे हैं, हम आपका ही वेट कर रहे थे, पूरे कराची से आप अकेले सिलेक्ट हुए हैं।
ज़बरदस्त।
मैंने कहा अच्छा। कहने लगी जी आपके लाहौर से सात लोग हैं।
तो मैंने कहा अच्छा। तो मैं जाने लगा, कहने लगी ऐसे नहीं जाएंगे, अभी आप हमें सुनाए। रात के तीन बज रहे थे।
ओह।
कहने लगी पूरी टीम आपका वेट कर रही है, आठ बजे आई थी पहली फ्लाइट जो आपके लोग थे, और तीन बजे से हम आपका वेट कर रहे हैं कि उस लड़के को सुनना है।
हम्म। वो सोच रहे होंगे ना कि कराची से एक ही बंदा सिलेक्ट हुआ है, कौन?
बिल्कुल हाँ। अच्छा, अब जब उन्होंने मुझसे, अब वो निकली कौन, मैं हैरान रह गया कि मैं जानता नहीं था, ऋचा शर्मा, जिन्होंने वो गाना गाया है राहत फ़तेह अली खान साहब के साथ, छन से जो टूटे कोई सपना।
हम्म। अच्छा।
जी जी।
हम्म, बहुत हिट हुआ था ये सॉन्ग में।
तो जब मैंने उनको सुनाया तो कहने लगी बिल्कुल सही सिलेक्ट हुए, आप जाइए आराम करें।
<laughs>
<laughs> तो मैं टॉप सिक्स तक गया था और बाकायदा एक साल का मेरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ था जी टीवी के साथ।
हम्म, ज़बरदस्त। हम्म।
2008 में जो प्रॉब्लम हुई थी उसकी वजह से आ, फिर मैं यहाँ पे आ गया वापस।
जी। फिर वो हाँ
फिर एक ग्रुप जा रहा था, तो उस टाइम नहीं नहीं वो अफ्रीका जा रहा था।
इंडिया ही जा रहा था। ओके।
उसके बाद फिर मैं वहाँ चला गया।
ठीक।
फिर वहाँ जो गया तो वहाँ तो ऐसी मोहब्बत मिली, ऐसा प्यार मिला कि फिर वहीं सेटल हो गया मैं।
हम्म। ज़बरदस्त।
जी।
तो फिर आपको पाकिस्तान और अफ्रीका में क्या डिफरेंस लगता है रहन सहन में, किसी भी चीज़ में?
देखें आप दुनिया में कहीं पे भी चले जाएं, आप पाकिस्तान से अच्छी कंट्री कोई नहीं।
अपना मुल्क तो अपना है।
पाकिस्तान एक ऐसी कंट्री है कि जहाँ पे आपको फुल फ्रीडम है, आप खुल के जी सकते हैं। दूसरी कंट्री में हम जाते हैं, आप हम फिक्स हो जाते हैं वहाँ पे, आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी नहीं कर सकते।
हम्म।
लेकिन ये है कि हाँ, मैंने शोज़ बहुत किए वहाँ पर। वहाँ से तकरीबन मैं कोई आठ से नौ कंट्रीज़ गया, जिसमें साउथ अफ्रीका था, जिम्बाब्वे था, अंगोला था, मलावी था, बहुत सारी कंट्रीज़, दार इस्लाम, काफ़ी मैंने शोज़ वगैरह किए और सब वहीं से मुझे मिले, क्योंकि जी टी वी वहाँ बड़े शौक़ से देखा जाता था, तो मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी थी।
हम्म। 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 सही।
ऑटोमेटिकली लोगों ने जब देखा कि ये तो वही शख्स है और यूट्यूब पे थे मेरे सॉन्ग, तो इस वजह से थोड़ा सा मुझे अच्छा एक चांस मिला।
पहचानना शुरू कर दिया। हाँ। अच्छा मिल गया क्योंकि लोग जानने लग गए थे आपको, पहचानने लग गए थे।
जी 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 बिल्कुल यही था।
तो पाकिस्तान और अ, अफ्रीका, तो वहाँ पे जैसे लोग वहाँ पे ज़्यादा पहचानते हैं या पाकिस्तान में आपको ज़्यादा पहचानते हैं? कहाँ शोहरत आपको लगता है कि ज़्यादा मिली है?
पाकिस्तान में नादानियाँ हर घर की इस वक्त ज़ीनत है, और बच्चे बच्चा जब पता चलता है कि ये मैंने गाया है, क्योंकि आजकल आपको पता है, फिर वो सॉरी मैं आपकी एक बात रखूँगा, वही बात को बाद में करेंगे हम।
पाकिस्तान में ज़्यादा मिली? हाँ, नादानियाँ तो हिट। हाँ। जी।
मेरे कुछ गाने हैं जो मैंने अपने ऑफिशियल सॉन्ग बनाए, जिसमें मेरा एक गाना था साजना, वो भी एक स्टोरी है।
हम्म।
मेरे हर गाने में एक ना एक स्टोरी होती है।
अच्छा।
तो पहले मैं साजना की स्टोरी आपको बताता हूँ।
हम्म।
साजना सॉन्ग मेरी एक दोस्त थी, उनके एक रिकॉर्डिंग थी ऑडियो की, तो मैं उनके साथ जा रहा था। उन्होंने कहा मुझे आपको मिलवाना है एक बहुत बड़े म्यूज़िक डायरेक्टर साकिब सलीम खान साहब।
जो शहजाद राय के कीबोर्ड प्लेयर भी हैं और माशाल्लाह क्रेज़ बैंड जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा बैंड था उसके कीबोर्ड प्लेयर भी थे। तो मैं उनके साथ जाता था तो अचानक एक तर्ज जहन में आई, तो मैंने फटाफट उसको ना ऐसी रिकॉर्ड कर ली। मुझसे जितनी भी कंपोजिशन बनती हैं वो सब चलते फिरते बनती हैं।
हम्म।
अमूमन लोग हारमोनियम लेके बैठते हैं, उस पर बनाते हैं क्योंकि वो उन्होंने सीखा हुआ होता है राग।
हम्म।
मैंने राग नहीं सीखे हुए, अल्हम्दुलिल्लाह ये गॉड गिफ्टेड है मुझे कि ऑटोमेटिकली मेरे साथ कुछ अच्छी तर्जें बन जाती हैं। तो साजना सॉन्ग वो ऐसा बना कि जब मैंने उनको सुनाया, उनका जब काम फिनिश्ड हुआ तो मैंने कहा साकिब भाई ऐसे ऐसे मैंने एक तर्ज बनाई है, ज़रा इसको ज़रा चेक कीजिएगा।
हम्म।
फर्स्ट टाइम मेरी पहली मुलाकात हो रही है उनसे। जब उन्होंने सुना कहने लगे यार ये तो बड़ी कमाल आएगी अदनान।
हम्म।
मैंने कहा अच्छा, तो मैंने कहा ज़रा इसका रंग तो निकालें। निकाला तो वो इतना खूबसूरत बना कि जब मैं वापस गया अफ्रीका तो वहाँ पे एक टीम आई हुई थी, मेरे दोस्त थे, उन्होंने मुझे मिलवाया। वो साउथ इंडियन मूवीज़ वगैरह बना रहे थे।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि भाई आपने ये जो गाना गाया है ये तो पूरा हमारा बॉलीवुड का रंग है इसके अंदर, आप ये गाना हमको दे दें, हम या तो आप गा दें साउथ इंडियन जो उनका लैंग्वेज है उनकी।
हम्म। हम्म। मूवी थी, हम्म।
मैंने कहा भाई इतनी जल्दी तो रिकॉर्डिंग नहीं हो सकेगी, मैं कैसे उसके शब्द जो अल्फाज हैं वो जी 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 वो वो डिफरेंट होती है।
हम्म। हाँ, उसकी जो लैंग्वेज होगी, हाँ। हम्म।
कहने लगे अच्छा तो बाकी में इसमें तो टाइम लगेगा। कहने लगे चले हम आपको गिफ्ट करेंगे, हम आपकी वीडियो फ्री में बनाएंगे इसकी।
ज़बरदस्त।
तो उनकी पूरी टीम थी और वो तमाम लोगों को उन्होंने मुझे दे दिया और उन्होंने पूरा वीडियो शूट करके मुझे दे दिया।
हम्म। अरे वाह,
वो तो उसके दो बोल मैं आपको सुनाऊंगा, बड़ा खूबसूरत है वो, यूट्यूब पे भी आप लोग।
बिल्कुल। मैं यही कहने वाली थी, थोड़ा रंग हमें भी सुना दें।
<laughs> तेरे नाल यारा सारी जिंदड़ी बितावां, ओ ढोलना वे ओ साजना, जदों तक सांस रबा साथ निभावां, ओ ढोलना वे ओ साजना। तो ये बड़ा खूबसूरत रिकॉर्ड हुआ था।
बहुत खूबसूरत है, मेरा तो दिल चाह रहा है पूरा सुनूं।
<laughs> बिल्कुल आपको आप पूरा सुन सकती हैं यूट्यूब पे साजना।
हम्म। यूट्यूब पे तो सुनूंगी मैं, तो अभी शो में भी सुनती रहूंगी आपसे।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, तो माशाल्लाह ये था।
तो ये मेरा फर्स्ट सॉन्ग हुआ जो मैंने अपना ऑफिशियल किया, पहला सॉन्ग मेरा ये हुआ।
सही।
उसके बाद एक मैंने सॉन्ग किया मेरे मौला। मेरे मौला भी बड़ी खूबसूरत उसकी कंपोजिशन बनी, उसकी भी एक स्टोरी है।
सुनाइए।
उसकी स्टोरी ये है कि जब हमने उसको तैयार कर लिया तो मैं गया, हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़े लेजेंड अनवर इकबाल बलोच साहब, एक बहुत बड़ा नाम है।
हम्म।
अनवर इकबाल बलोच साहब के घर में गया, मैंने कहा मुझे ये पूरी एक फिल्म दिखानी है, इसके अंदर ये एक ऐसी स्टोरी है जो हर इंसान की स्टोरी है कि आप अपनी लाइफ में क्या होते हैं और जब आपके पास पैसा होता है तो आप बस आप चाहते हैं कि बस मैं उड़ने लगूं, उड़ने लगते हैं बल्कि आप तो आप अपनी फैमिली को, बहुत सारे लोग होते हैं वो डिसाइड करना शुरू कर देते हैं, टाइम नहीं दे रहे होते।
हम्म। हम्म। सही बात है, सही बात है।
एज it is same यही स्टोरी थी।
हम्म।
मैं अनवर साहब के घर गया तो अनवर साहब को दिया, मैंने कहा सर इसका क्या बजट होगा आप मुझे बताएं। कहने लगे मियाँ आप ऐसे बोलते हैं, वो कहने लगे मियाँ आप ये गाना छोड़ जाएं यहाँ पे और दो दिन के बाद आइएगा आप।
हम्म।
मैंने कहा अच्छा ठीक है सर, चला गया मैं। दो दिन के बाद वो मुझे फ़ोन कर रहे हैं, अदनान मियाँ घर आइए आप। मैंने कहा अच्छा मैं आ रहा हूँ सर। मैं घर पहुँचा उनके, तो चाय वाय पिलाई मुझे, कहने लगे कि ना यार ये गाना मैंने आपका दो दिन सुना है और अदनान आप यकीन मानो बस मैं ये सुन रहा था और रो रहा था कि ये तो ये तो मेरी स्टोरी है।
ज़बरदस्त।
कहने लगे अब ये गाने का मैं आपसे कुछ भी बजट नहीं लूँगा, कोई पैसा नहीं लूँगा, कोई चार्ज नहीं करूँगा, आपने बस एक टाइम का मुझे जो हम लोग फिनिश करेंगे शूट, डिनर करा देना।
हम्म हम्म।
अरे मैंने कहा सर वो तो एनी टाइम, कोई मसला ही नहीं है।
हम्म।
तो वो माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत सॉन्ग बना मेरा और बहुत ही खूबसूरत उसकी स्टोरी है, मेरे मौला।
हम्म।
तो ज़रूर सुनिएगा आप उसको भी।
ये ब्रेक पे जब मैं जाऊंगी तो मैं आपसे कहूंगी कि ये सुनाइए, हमारे नाजरीन भी तो सुनना चाहते हैं।
बिल्कुल मैं ज़रूर सुनाऊंगा, बिल्कुल सुनाऊंगा, बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> तो इस तरह आपका सिलसिला फिर चल पड़ा।
हाँ, फिर मुझे एक शौक सा बढ़ गया मेरा ना कि अब मुझे कुछ अपने लिए भी करना है, क्योंकि अब तक तो हम गाए हुए गाने गा रहे हैं, सिंगर्स के, सज्जाद भाई के गाने गाते हैं, राहत फ़तेह अली ख़ान साहब के, नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब के।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो मैंने कहा कुछ अपना भी होना चाहिए ना, ताकि लोग फिर मेरे भी गाने गाएं, क्योंकि नादानियाँ, हाँ नादानियाँ तो वैसे ही हिट था यहाँ पर माशाल्लाह, सभी लोग गा रहे थे उसको।
हम्म। हाँ, कि मेरा भी नाम आता है। हाँ। हाँ, ये तो है। जी।
अच्छा मेरा बैड लक ये हुआ कि नादानियाँ जिस टाइम पाकिस्तान में हिट हुआ, मैं अफ्रीका में था।
हम्म। ओह।
अच्छा उस टाइम पे मोबाइल नहीं आए थे 2008 में, इतना यानी कि मोबाइल तो थे लेकिन व्हाट्सअप, सोशल मीडिया इतना ना व्हाट्सअप था ना फेसबुक था उस दौर में, तो मुझे पता ही नहीं चला कि कब उसके अवार्ड सेरेमनी हुई और अवार्ड वगैरह बाकायदा मिला मुझे उसका।
हम्म। लेकिन बहुत कम लोगों के पास नहीं, व्हाट्सएप तो नहीं होगा, नहीं था। हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ।
तो बस टाइम नहीं होता कि मैं वकार भाई से कांटेक्ट करूं और अवार्ड लेके आऊं।
ज़बरदस्त। हम्म। अरे नहीं, आपको तो लेना चाहिए अपना अवार्ड जाके।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं असल में होता क्या है कि मैं आता हूँ पाकिस्तान, अपना काम किया और मैं बस चला गया।
हम्म।
एक दो दफ़ा वकार भाई से मुलाकात हुई मगर कभी इस टॉपिक पे बात ही नहीं हो सकी, क्योंकि वो इतनी सारी बातें हो जाती हैं कि आपको पता है बंदा भूल जाता है।
ये तो आपका रिवॉर्ड है, ये नहीं छोड़ना चाहिए।
हाँ ये तो मैं लूँगा।
एक एक मोमेंट होता है, एक अचीवमेंट होती है आपकी। या मैं तो कहूँगी अभी जाके लें शो के बाद।
<laughs> अच्छा मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारे लोगों को नहीं पता, नादानियाँ जो है ये पाकिस्तान में ही नहीं चल रहा, नादानियाँ इंडिया में भी चल रहा है, हमारे पड़ोस मुल्क में।
हम्म। ज़बरदस्त।
यूट्यूब पे आप जाके सर्च करें टोटल नादानियाँ, सारे एक्टर और एक्ट्रेस इंडियन है, आवाज़ मेरी है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
जी ये मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है कि आज भी वहाँ पर भी टोटल नादानियाँ के नाम से उन्होंने सेम जैसा यासिर भाई ने यहाँ पे किया है, सेम वही कैरेक्टर्स हैं, मगर उनके उन, कुछ फिल्मी सितारे लिए उन्होंने और कुछ उनके जो है वो इस तरह से नॉर्मल जो नए टैलेंट को चांस दिया।
ओ। हाँ, जो कैरेक्टर्स हैं। हम्म हम्म हम्म। हम्म। ज़बरदस्त।
तो उन्होंने पूरा मुझे समझ में नहीं आया कि गाना मेरा कैसे चल रहा है वहाँ पे, क्योंकि मेरे एक दोस्त उन्होंने जब मुझे फ़ोन किया कि अदनान आपका गाना तो वहाँ पे भी चल रहा है, मैंने कहा अच्छा, कहने लगे आप चेक करें।
हम्म हम्म।
अब मैं असल में यहाँ पे था नहीं पाकिस्तान में, तो मैं इस तरफ गया भी नहीं ज़्यादा ना, चक्कर ये हुआ।
हाँ सही बात है, होते तो आपको चीज़ें पता चलती।
हाँ, और शायद मुझे उससे शायद बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी पहुँचता।
हाँ ये तो है। चलें यहीं से बात को हम दोबारा शुरू करेंगे क्योंकि टाइम हुआ है ब्रेक का, ब्रेक लेते हैं। तो नाजरीन यकीनन आपको हमारी बातें सुन के बहुत मज़ा आ रहा होगा और हमारे साथ क्योंकि आज सिंगर मौजूद हैं तो हम कैसे कह सकते हैं उन्हें कि गाना ना गाएं? हम तो कहेंगे भाई गाना गाएं और हमारे नाजरीन को भी सुनाएं। तो मैं ले रही हूँ ब्रेक और वो सुनाते हैं आपको एक मज़ेदार गाना। जी मेरे मौला नात है,
मेरे मौला, ये एक कलाम है, सूफ़ी कलाम है, और इसकी पूरी स्टोरी है कि जैसे मैंने शुरू में बताया एज it is, जब आप इसको देखेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा, तो समझ समझ में आएगी वो बात जो मैं कहना चाह रहा था।
कलाम है। हम्म। जी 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 ठीक है। तो नाजरीन ये सूफ़ी एक कलाम है तो ये आपको सुना रहे हैं।
मेरे मौला, मेरे मौला, मेरे मौला, मेरे मौला, सुन ले ये सदा, तेरा बंदा कह रहा है। आरज़ू जुस्तजू मुझे तेरी है मौला, मेरे मौला, मेरे मौला, मेरे मौला।